सोनिया गांदी की कॉंग्रेस नेताओं के साथ बैचा कुमूदी सरकार को धेरने की रंडीती पर हुई चर्चा बीजेबी सांसत गौदम गभीर को धमकी भरा मेल भेजने वाले शक्स की हुई पहचवार पाकिस्तान से भेज़ा गया था मेल दिल्ली में बंद रहेंगे निर्मार का रेकंस्ट्रक्शन से चुड़े श्रॉमिकों की खाते में सरकार डाली की पाच हजार रुपै नवाब मले को बंबे हाई कोट से चट कावार खेड़े परिवार के खिलाव ब्यार वाजी पर लगी रुख दिल्ली मेट्रों की एक और उपलब दी बिंक लाइन पर ड्राइवर लेंड ट्रेन पर इच्छालन की शिर्वा नमस्कार उतर प्रुदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अनुष्का सिंग मिर्जापूर पहुचे कैबिनेट मंत्री सिधात नाज सिंग का बीजेपी नेताओ ने जोरदार स्वागत किया इस दोरान उन्होंने विधान स्वाचुनाव की तैयारियों का जोईजा लिया साथी कैबिनेट मंत्री ने विपक्षी दलों पर निशाना साथते हुए कहा कि 2017 और 2019 में भी गड़बंदन किया गया था 2019 में भी क्या था मगर एक प्रकार से उनका गड़बंदन जितने भी विवेते सफल नहीं हुए जो पार्टी पुलिटिकल पार्टी विपक्ष हो या सत्तारू वो कहीं कुमकरन की निंद्रा में रहेगा और समय समय पर उटके फिर सो जाएंगे तो उसको जनता पसंद नही करते हैं भारते जनता पार्टी जो है योगी जी और मोदी जी की जोड़ी एक वो हमेशा काम करते रहते हैं और विकास के कारे कर रहे हैं और जनता देख रही है इसलिए 2017 में सफलता मिली 2019 में मिली बसपा पाटी को बड़ा जटका लगा है आजम गर्जले के मुबारक पुर विधान सभा से बसपा के विधायक शाह आलम और फुक गुड़ू जमाली ने आज अपने पद और पाटी से इस्तीफा दे दिया है बसपा विधायक ने इस्तीफा बसपा सुप्रीम मायवती को भेज दिया है जो जमाली का या दूसरा कारिकाल है बता दे कि दो हजार बारा के बाद से बीजेपी बसपा में शामिल हुए थे जिसके बाद आज उन्होंने बसपा का साथ चोड़ दिया है बसपा को आज बड़ा जटका लगा है आपको बता दे कि विधायक ने आज इस्तीफा दे दिया है पार्टी के कदावर निता माने जाने वाले शाह आलम ने आज बसपा का साथ चोड़ दिया है गुर्डू जमाली का ये दूसरा कारिकाल है बता दे कि इससे पहले 2012 के विधान सभा चुनाओं में भी मुबारकपूर विधान सभा से वो विजई हुए थे हाल ही में लाल जी वर्मा और राम अचल राजबर को पार्टी से निश्काशित कर दिये जो आने के बाद मायावती ने गुर्डू जमाली को नेता विधान बनाया था वह लखनाओं में राइस मिलर्स वेलफेर इसस्येशन की तरफ से प्रदर्शन किया गया इको गार्टन में दस सूत्रिय मांगों को लेकर धर्णा प्रदर्शन किया गया इसी के साथ ये भी कहा गया कि धान प्राप्ति मिलर्स के डिजिटल स्ताक्षर करने की विवस्ता होनी चाहिए इसके साथ प्रदर्शन करने वालों को कहना है कि जब तक मांगे पूरी नहीं होती तब तक हंकामा जारे रहेगा हमारी ये मांग बिगत तीन महीनों से निरंतर सासन के वरिष से वरिष अधिकारियों को मैंने अपना प्रत्यावेदन दिया जन प्रत्यावेदन दिया जा चुका है किन्त हमारी मांग पर कोई बिचार नहीं हो रहा जिसके कारण हम आज यहां पर प्रदेश के सारे राइस मिलर्स धरने पर आये हुए हैं एक दिवसी धरना है और साम को हम लोगों का निरन होगा कि हम लोग अगर सरकार नहीं मांगे तो आगे क्यारण नहीं अपनाएंगे हम की प्रमुख मांग यह है कि आ冷ान को चपी लिए उसमें सर्चार प्रत्सत की के लिए टान दिया जाता ऩता हूं तो सरकार से माज़े हैं पर इसमय हुष समहन हो तो कम से कम नंडल की पांच मॉडर राइस मिले हैं उनको सरकार रेक्वाइर कर ले अपने कर्मचारियों सो पूरा सीजन चलवा करके धान कुटवा की देख ले अकामी 2022 उत्तर प्रदेश विधान सबाच चुनाफ को देखते हुए बीजेपी प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन का आयोजन कर रही है जिसमें बतौर अतिती के रूप में आये केंद्रीय संसदिय कार सांस्कृतिक मंत्री अर्जुन राम मेधवाल ने कहा कि इस मंदली व्यापारी सम्मेलन की तरफ से व्यापारी वर्ग को एक अत्रित करने के साथ ही भाजुपा की नीतियों और कारियों के जन जन तक पहुचाने का फिलाल काम किया गया है मंदल के 62 विदान सभाओ में बीजेपी 60 सीटों पर जीत दर्ज करेगी विरोधी पूरी तरह से समाब तो हो चुके हैं अब उत्तर प्रदेश में अपरादी जेल की सलाखों के पीछे जा चुके हैं प्रोसीजर है तो उसको सरल करना यह समयलन का उदेश से हैं चुनाव कि 2022 में आ रहा है लेकिन वापारी वर्ग में तो यह ऐसी बात हो जो बजट में हम ले सकते हूं हमेशा अपने विवादत बयानों से सुर्खिया बटोने वालिश ट्रम विभा कि राजिमन तफीर अकुराज सिंग ने एक बार फिर से बेतु का बयान दे दिया है एक बार फिर से नया विवादत बयान दे कर सुर्खिया बटोने का काम इस वक्त सियासी गल्यारों में किया जा रहा है उनके बयान के बाद से राजनेतिक गल्यारों में हड़ कंप मच गया है जहां एक और भाज़पा के तरफ से मदर्सों का सौंधरी करण करने के साथ साथ उन्हें हाइटेक बनाने की बात कहीं जो आ रही है महीं दूसरी और भाज़पा सरकार के ही मंत्री उन्हें बंद करवानी की बात करने के साथ साथ मदर्सों को लेकर भद्धी टिपड़ी कर रहे हैं भगवार ने मुझे कभी मौका दिया तो पूरे देश के मदर्से बंद कर दूँगा मदर्से जो हैं आतंगवादियों के अड़े हैं आतंगवादी की ट्रेनिक दी जाती है क्योंकि यहां से जो आदमी निकलता है जो मदर्से से वह आतंगवादी बनता है उनकी सोच आतंगवादी बनती है इसलिए इस देश में हमें पूरा पूर तरह से आतंगवाद खतम करना है आतंगवाद का मुह को चलना सर्फ के तरह जैसे उसका फन को चल दिया जाता है वैसी आतंगवाद का भी फन हम लोग को चलेंगे भगवान इसलाइक मौका दे मुझे कि सबसे पहले इस देश में मदर से बंद हो जाएं क्योंकि 200 मदर से थे आज 22,000 मदर से उत्तर प्रदेश में स्थापित कर दी हैं और मदर से में केवल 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 आतंगवादी पैदा होते हैं दबंगों के होसले बुलंद होते दिखाई दे रहे हैं दबंगों ने भटो पर बुल्डोजर चलवाया भटे में लगे सिसी टीवी कैमरे के जरिये दबंगों की ये हरकत कैमरे में कैद हो गई जानकारी बिली की मुबाइल और लाखो का कैश रूट कर दबंग फरार हो गए फिलहाल इस पूरे मामले में इस्थानिय पुलिस जाच कर रही है बाबु जी कुछ मुझे पैसे दे गएते करी एक लाख रुपे के करी लंसम तो मैं वो भी ये लेगे निकाल गए और फिर इसके बाद में दोनों आदमियों को कॉपरेट करके मतलब बंद करके फिर इन्हों तोरफोर चाले कर दियो कैमरा की यो थी उत्तरप्रदेश के मौजले के अखिल भारती रसोईया महत संग की महिलाओं ने कलक्ट्रेट परिसार में पहुच का योगी सरकार के खिलाफ जब कर नारे बाजी की और धर्ना प्रदर्शन किया बतादे की प्रदर्शन कारी महिलाओं का कहना है कि कोट का आदेश आय था कि रसोईयों को न्यूनितम वेतन दिया जाए लेकिन सरकार ने अभी तक मांगे पूरी नहीं की है जिसकी वज़े से धर्ना प्रदर्शन किया जा रहा है कि हम रसोईयां के जो न्युक्ति का सास्ना देस अउस निउक्ति के सास्ना देस में ऐसी व्योस्ता है कि जिसका बच्चा रहेगा वी खाना बनाएंगी और जिसका बच्चा नहीं रहेगा भाना क्यजिक रेए गए कि प्राधियों पर ताबर तोड का रिवाई कर रही है इसे कड़ी में एसो संजुएतियागी को सफलता उस वक्त हात लगी जब चेकिंग के दौरान लूट को अंजाम देने जौ रहे दो गैर जुन पर दिये लुटेरों को गिरफतार कर लिया गया पकड़े गाए अपराधी के पास से अवैद तबंचे और रुपए बरामत किये गए वहीं आजमगड में भूमी विवाद और अन्य चोटे मोटे मामलों को लेकर आए दन आपस में लोग भेड़े जौ रहे हैं जहां पलाती डंडे और अन्य ओजार का खुले आम उपयोग हो रहा है आरोप लगा है कि पुलिस हलकी फुलकी धाराओं में पाबंद करके अपना पल्ला जाड़ लेती है एक ऐसा ही मामला आजमगड के तहबर पुर्म थानकशेत्र में भी सामने आया जहां पर दो पक्षों में चल रही पुरानी जो रंजिश थी वो उसने एक बड़ा रूप ले लिया और इस दोरान जम कर लाठी डंडे चले खटना में चार लोग घायल बताए जा रहे हैं वही विडियो भी इस पूरे मामले का वाइरल हो रहा है जिसके बाद से असानी प्रसाशन में हरकम पमच गया इस मामले में पुलिस अदिक्शा का नुरा गार्या का कहना है कि एक माहिने पहले भी दोनों पक्षों में इसी प्रकार से विवाद हुआ था पुले के कल फिर इसका वीडियो होगा है पुलिस के दौरा दूसरी तरफ से भी तहरी देते हुए फार पंदिक्श कर ली गई है जो गहल पक्षर एक प्रक्षार कराया जा रहा है और इनके वरुद सभी के वरुद पठोर कारवाई की जाएगी तो आजमगड में दो पक्षों के बीच जो है वो खूनी विवाद देखने को मिला है तस्वीरे आप देख सकते हैं मार पीट का विडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वाइरल हो रहा है जिस प्रकार से दोनों पक्षों में रंजश देखने को मिली है उसके बाद इस रूप लेने के बाद इस पूरे घटना करम में कई लोग घायल भी बताये जा रहे है फिलहाल विडियो के आधार पर पुलिस कारेवाई की बात कह रही है आजमगण शहर कोतवाली के मुकेरी गंजु पॉलिटेक ने कॉलिज के पास यवक ने खुद को गोली मार कर आफ्मत्या कर ली की सूशना पाकर मौके पर पहुची पुलिस चानबीन में जुट गई है पुलिस ने घटना इस्थल से एक तमंच अबरामत कर लिया है फिलहाल शव को पुस्ट मॉटम के लिए जिला स्पताल भेज दिया किया शहर कोतवाली प्रभारी डी के श्रवास्तों ने बताया कि ये वक्की शिनाक्त फिलाल हो चुकी है पुलिस का कह रहा है कि जाच की जा रही है और उसी के आधार पर आगे की कारेवाई होगी पुस्टी की गई है फिल्ड यूनिट के द्वारा तमाम साथ शिखट्टे किये गए फिंगर्प्रिंट्स लिए गए और इसमें आगे की जाच में जो भी बातें प्रकाश महेंगी तुर्दिक कारवाई अमल में लाई जागी अकराबाद थाना शेत्र के कसवा पिल्खना गाउ में एक अजीबो गरीब मामला सामने आया जहां एक इमाम के डाड़ी नहीं कटवाने पर पत्नी उसे माई के छोड़ कर चली गए पिड़ित इमाम का कहना है कि पत्नी ने उसके खिलाफ तीन तलाक और दहेज उत्पीडन शारिक शोषन का जूटा मुकदमा भी दर्ज करा दिया है पिड़ित पत्नी उसका मानसिक उत्पीडन कर रही है इसी के शिकायत को लेकर पेड़ित सिविल लाइन थाना इलाके के इस्तित एसेसपी कार्याले पर अधिकारियों से मिलने पहुचा लेकिन देरी हो से जाने की वज़े से अधिकारियों से उसकी मुलाकात नहीं हो सकी हलाकि FIR दर्ज होने के बार पुलिस कारिवाई करने की बात कह रही है लगवाया है मैं उसके बाजियों शिकात करता हूं मेरी शाथ हुई थी अभी डाड़ी थी अब तुम देखने के लिए अब क्या हुआ कि वह कहते हैं कि यह कहते हैं कि जाने से खतम करता हूं तुझे अगर कहीं मिलागा एक बार मुझे घेर लिया गया कुछ दिनों पहला त और इस तरीके डाली कटवा नहीं कहते हैं कि मुझे डाली नहीं कटवा सकता है अब तक साशन स्तर पर मागो के निस्तारण के लिए कोई भी पहल नहीं की गई इसलिए पूरे उत्तर प्रदेश के D.I.O.S. कारियाले पर कारिबहिशकार कर धर्णा दिया जौरा है जी आज यूपी एजुकेशनल मिनिस्टर आफिसर्स एस्सोशियेशन प्राम्ती कारिकारी के हमारे प्राम्ती अध्यक्सरी बीवे के आदो जी बिभीन बाईस उत्री मागों को ले करके दिनांग बाईस नॉम्बर से ही शिक्षान देशक बेसिक के कारियले पर आवनान अंसन पर बैठे हुए है प्रसासन द्वारा कोई रूची नहीं ली जा रही है कर्मचारियों की लंबी समस्याओं के प्रति जिसके कार्णों है बीवास हो करके आवनान अंसन का रास्ता अक्तियार करना पड़ा वो चार दिन से आवनान अंसन पर हैं कि कल से पूरे प्रदेश में कल याद में आज 25 तारिक से पूरे प्रदेश के जिलावित द्यार निक्षक कार्यालों पे एक दिवसी है कारे वहिसकार धरने का आयुजन किया जाए जिसके निक्तितु पतलब जिसके करम में हम लोग आज समस्तराज की करमचारी जो भी है माद इस दोरान बस में सवार 17 लोग गंभी रूप से घायल हो गए जब कि तीन लोग गंभी रूप से घायल बताइव जा रहे हैं इस मामले में पुलिस ने सूचना मिलते ही कारेवाई शुरू कर दी लेकिन फायदा नहीं मिला करीब सोल गंटे की पुलिस की कारेवाई के बाद बस चालक की बोडी बरामत की गई लोगों का मानना है कि इस मामली में पुलिस की लापरवाही उजागर हुई है तो चादौली से ये पूरा मामला सामने आया है तस्वीरे आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से चालक के शव को बाहर निकाला जो रहा है अन्यंतरित बस थी जो नहर में गिर गई और हादसे का शिकार हो गई वही बस में सवार जो व्यक्ती थे उन्हें गंभीर चोटे आई हुई है लेकिन इस पूरे मामले में पूरा मामला तब उस तूल पकड़ा जब पुलिस की इसमें लचर विवस्ता भी देखने को मिली है आपको बता दे कि स्थानिय लोगों का कहना है कि पुलिस के द्वारा काफी लेट इस पूरे मामले में कारिवाई की गई है पुलिस ने जिस प्रकार से कारिवाई की वो काफी नहीं थी लगभग 16 घंटे के बाद पुलिस ने बस का ड्राइवर था उसकी बौडी को बरामत किया है इस पूरे मामले में पुलिस की लापरवाही साफ दोर पर देखने को मिल रही है सकते हैं चंदौली की इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर एक अन्य अंत्रित बस थी वो हाथसे का शिकार हो गई और नहर में जागिरी आपको बता दे कि इस पूरे मामले के बाद जो बस में सवार यात्री थी वो गंभी रूप से घैल बताए जो रहे हैं मामले में पुलिस की भी जो कारिवाई है उस पर भी संदे होता दिखाई दे रहा है इस थानिये लोगों की माने तो उनका कहना है कि घटना की सूचना ततकाल पुलिस को दी गई थी लेकिन पुलिस ने इस पूरे मामले में लापर वाही बढ़ती है वहिला पर वाही के चलते जो तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं ये हादसे के बाद 16 घंटे जो थे वो खत्म हो जाने के बाद ये पूरी कारवाई थी जहाँ पर बस के अंदर से बस चालक का जो शव है उसे बरामद किया गया है अब आप इसी बाद से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस प्रकार से चंदौली में जो पुलिस है इस्थानिय प्रसाशन है उसकी कारवाई है हादसे के 16 घंटे बीच जाने के बाद अगर किसी का शव आप बस के अंदर से बरामद कर रहे हैं तो कही न कहीं जो पुलिस है उसकी कारवाई पर भी अब सवाल उठते दिखाई दे रहे है वही सरकार की नीतियों को जनता तक पहुचाने के लिए भाजुपा किसान मोचा के नर्देशन में भाजुपाईयों ने रहले निकाली आगामे विधान सभा चुनाव को लेकर पार्टी ने के शक्ती प्रदेशन को लेकर शहर में चर्चाओं का जो दौर है पुछ शुरू हो चुका है परुकाबाद में भी गुरुगाउं देवी मंदर से ट्रैक्टर रैली को छेत्री उपाद्यक्ष किसान मोचा बाल मुकुंदिश शुकला ने हरी जंडे दिखा कर रवाना किया जिसके बाद ट्रैक्टर रैली नगर के पकका पुल चौक घुमना बाजार लाल दर्वाजा बढ़पुर होती हुई आवास विकास स्तित पाठी का रियाले पर जंड सभा तक पहुची रैली के जरिये जंड प्रते निडियों ने सरकारी उचनाओ के बारे में लोगों को बताया भाजपा किसान मोर्चा की तरफ से इस वक्त फरुखाबाद में पहल देखने को मिल रहे हैं जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में विधान सभा चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं ऐसे में सभी पार्टिया पूरे दम खम के साथ चुनावी प्रचार में जोटी हुई हैं ताज़ा तस्वीर फरुखाबाद से देखने को मिली है जहां भाजपा किसान मोर्चा के द्वारा विशाल ट्रैक्टर रैली निकाली गई है फरुखाबाद के अलग-अलग इलाकों से होते हुए ट्रैक्टर रैली एक विशाल जलन सभा तक पहुँची इसके साथ ही रैली के जरिये जन प्रितिनिडियों ने सरकार के द्वारा चलाई जा रही तमाम सरकारी योजनाओं के बारे में इस्थानिय लोगों को अवगत कराया भारती जनता पार्टी किसान मूर्चा की तरफ से आज ये पूरी रैली जिती वो आयोजित की गई है तस्वीरे देख सकते हैं आप उस रैली के हमापो सीधी तस्वीरे दिखा रही है जोहाँ पर आज इस प्रकार से शक्ती प्रदर्शन किया गया ट्रैक्टर मार्च निक अज़ूद रहा है इस्थानिय लोगों को सरकारी ओजनाओं से अवगत कराने के लिए ये ट्रैक्टर रैली किसान मूर्चा की तरफ से निकाली गई थी इस पूरे ट्रैक्टर मार्च के साथ भाजपा किसान मूर्चा ने शक्ती प्रदर्शन किया है और इस बात को साफ कि या है कि आगामी चुनाओं में किस प्रकार से जो जराधार है वो बीजेपी के खाते में जाता हुआ दिखाई दे रहा है इस तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जोहाँ पर आज शक्ती प्रदर्शन किया गया है किसान मूर्चे की तरफ से ट्रैक्टर रैली आप देख लें किस तरह से पूरे फरुखाबाद में इन पूरे ट्रैक्टर रैली को निकाला गया था आजीत पांडे जिला महामंत्री और रोहिताश वर्मा जो है उस सभी इस रैली में मौझूद थे और इस रैली का नित्रत्व करते हुए दिखाई दे रहे थे तस्वीरे देख सकते हैं आपके इस प्रकार से लोगों की भीड भी इसमें देखने को मिली है ट्रैक्टरों का हुजूम मानों उमर पड़ा था आज फरुखाबाद में काफी पोलिस को इस पूरे मामने में कड़ी मशुकत करनी पड़ी है ट्राफिक को काफी उन्हें क्लियर कराना पड़ा भाजुपा की तरफ से जिस तरह से विशाल ट्रैक्टर रैली निकाली गई ह उससे कही न कही अब किसानों को भी रिजाने का प्रियास भाजुपा करती दिखाई दे रही है आपको बता दें कि काफी समय से भाजुपा का किसानों के साथ में जो कह सकते हैं कि बात थी वो बिगड़ती हुई दिखाई दे रही थी ऐसे में जहां एक तरफ प्रधानमंत तरहë से भाज़पा के खेमे में लाया जाए और तो इसी कड़ी में फरुक्खाबाद में भी आज ट्रैक्टर रैली जो है आयो जित की गई थी इसी के साथ साथ उत्तर प्रिदेश के तमाम जिलों में ट्रैक्टर रैली निकालने का काम किया जा रहा है इसी प्रकार से आज भाजपा किसान मोर्चा के अजीद पांडे और रोत्याश वर्मा जो हैं उनके नित्रत्वों में आज विशाल ट्रैक्टर रैली को आज निकाला गया था और इसी ट्रैक्टर रैली में आज बड़ी संख्या में ट्रैक्टर शामिल हुए थे और ट्रैक्टरों पे सवार सभी भाजपा कारे करता सरकार की नीतियों को जनता तक पहुचाने का काम करते आज दिखाई दे रहे थे और इसी के साथ उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे प्राइम टिवी नमस्कार प्राइम प्राइम प्राइम